So hello good morning everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे और आप सभी की study काफ़ी अच्छी चल रही होगी। सुबह सुबह का माहौल है और उठ चुका हूँ। Then अपनी कंटिन्यू करेंगे अपने व्लॉग को और वहीं study को भी कंटिन्यू करेंगे। आज काफ़ी लेट उठा हूँ, छः बज के पचास मिनट हो रही हैं, यानी कि सुबह तक सोता रहा और मुझे भी शर्मिंदगी महसूस हो रही है, पर क्या ही करूँ क्योंकि मेरी अभी तबीयत थोड़ी डाउन है इस वजह से। तो मैं सुबह सुबह पानी पी लेता हूँ गर्म करके, क्योंकि गर्म करके पानी पीना काफ़ी अच्छा रहता है और सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा आरामदायक होता है। तो बाहर अगर देखें तो बाहर कुछ इस प्रकार का नज़ारा है कि अंधेरा अब नहीं है बिल्कुल भी, और भाई सुबह सुबह हो चुकी है और सब लोग हवन कर रहे थे नीचे, देख सकते हैं आप लोग, लेकिन मैं नहीं गया आज हवन करने के लिए, भाई शर्मिंदगी महसूस हो रही है, पर क्या करूँ, मेरी तबीयत डाउन चल रही है, मैं सुबह सुबह नहीं उठ पाया और रात को लेट सो पाया था, यानी कि समझ सकते हो तो फिर कैसे उठ जाऊँगा सुबह। तो सबसे पहले तो पानी पीते हैं और then उसके बाद फिर अपने फ्रेश होने जाते हैं, उसके बाद ब्रेकफास्ट करेंगे, उसके बाद निकलेंगे यहाँ से लाइब्रेरी के लिए। तो आप सभी समझ सकते हैं, सबसे पहले पानी कर लिया मैंने ग्लास में और then अपनी ब्रेकफास्ट करते हैं। ब्रेकफास्ट करने के बाद फिर निकलेंगे। तो सबसे पहले फ्रेश हो जाते हैं, पहले तो पानी पीने के बाद फ्रेश होके आया मैं ब्रेकफास्ट करने के लिए। तो वही थे फ्रूट्स वगैरह रखे हुए थे, तो मैंने फिर ड्रॉ में से निकाले और उसके बाद फिर खाना स्टार्ट करते हैं इसको छीलने के बाद। और भाई आप भी खाया करो, सुबह सुबह काफ़ी बेस्ट रहते हैं। बाकी समझ सकते हैं मतलब यार study करने जाना है लाइब्रेरी, तो फिर पहले खा के जाऊँ, उसके बाद फिर study करेंगे। Then साथ में मैं लंच तो लेके ही जाता हूँ और थोड़ा सा बीच में भी खाना पड़ेगा मुझे, जाते टाइम खा लूँगा या तो, तो उसके बाद फिर मतलब ठीक हो जाएगा। उसके बाद फिर मैं शाम के टाइम में लंच करूँगा, क्योंकि बीच में फिर नहीं करता हूँ मैं, क्योंकि बीच में क्या होता है यार, बार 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 उठ के जाओगे तो बहुत सारी दिक्कतें होती हैं, इस वजह से बीच में लंच नहीं करता हूँ। फिर शाम को लंच करूँगा सीधा डायरेक्ट, और लंच करूँगा नहीं करूँगा वो तो अलग बात है, छोड़ो, क्योंकि लंच में नहीं लेके जाऊँगा या तो मंजीत नहीं नहीं बनाया होगा तो नहीं ले जाऊँगा। तो फाइनली मैं फिर जा रहा हूँ लाइब्रेरी के लिए। तो छाता ले लिया था साथ में, और बारिश का माहौल चल रहा है अभी। बारिश आप सभी को पता होगा कि बारिश का माहौल दिल्ली में है, और यूपी साइड में बात करूँ, यूपी साइड में भी काफ़ी अच्छे से बारिश चल रही है, ठीक है, मतलब ज़्यादा अच्छे से भी नहीं, मतलब ठीक ठाक है, लेकिन ठंड अभी कम हो गई थी, दोबारा से ज़्यादा हो गई। तो मैंने गया तो देखा कि भाई भटूरे वालों के पास, तो इन्होंने फिर भटूरे बनाए बढ़िया से, बोला मैं चलो ठीक है खा लेता हूँ। तो एक प्लेट भटूरे लगवाए मैंने, और खाने के बाद फिर मैं आया और मैं चल दिया फिर अपने भाई लाइब्रेरी के लिए। और देख सकते हैं आप लोग लाइब्रेरी के लिए जा रहा हूँ, आ चुका हूँ लाइब्रेरी के अंदर, और then अपनी study को कंटिन्यू करेंगे भाई एकदम बेस्ट तरीके से। तो अपनी सीट है थर्टी फाइव नंबर, यहाँ पर अपनी सीट जो है रिजर्व करा रखी है मैंने। और सबसे पहले मेरा नंबर रहेगा न्यूज़पेपर, न्यूज़पेपर पढ़ता हूँ मैं, इंडियन एक्सप्रेस पढ़ रहा हूँ वैसे तो, और द हिंदू भी पढ़ लेता हूँ, लेकिन इंडियन एक्सप्रेस, एक्सप्रेस काफ़ी अच्छा रहता है। मेरे पास हार्ड कॉपी भी अवेलेबल रहती है और स्मार्ट मतलब ये, ये सॉफ्ट कॉपी भी पीडीएफ फाइल में, तो वो दोनों अवेलेबल हैं, दोनों ही बेस्ट हैं, आप लोग कोई भी यूज़ कर सकते हो बेस्ट तरीके से। मेरे पास टैब है तो मैं उसको यूज़ कर लेता हूँ, ठीक है। आप सभी कैसे यूज़ करते हो बता देना। चाहे कोई भी न्यूज़पेपर एनालिसिस देखो या फिर कोई भी वीडियो देखो करंट अफेयर की, लेकिन न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ज़रूरी है। अब चाहे कोई भी न्यूज़पेपर पढ़ो, काफ़ी बेस्ट रहेगा आप सभी के लिए, क्योंकि अगर न्यूज़पेपर नहीं पढ़ोगे तो फिर कैसे काम चलेगा। तो न्यूज़पेपर पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो क्योंकि उससे क्या है कि आप जो है समझते हो, किसी भी मुद्दे को समझते हो, समझने की कोशिश करते हो अपने खुद के तरीके से, ठीक है। कोई समझाता है वो अलग बात होती है। तो चलिए फिर इसको कंप्लीट करना, और आप सभी के बीच में आज बात करने वाला हूँ पीडब्ल्यू के बारे में।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता ही है कि इंडिया का लार्जेस्ट ट्रस्टेड एजुकेशनल प्लेटफॉर्म है पीडब्ल्यू। सो आप सभी को पता ही है कि यहाँ पर कॉमर्स, एनडीए, नीट एंड यूपीएससी की तैयारी भी यहाँ पर कराई जाती है और ये लाखों बच्चों की फर्स्ट चॉइस है, आप सभी को पता है। जैसे कि आप सभी को पता है कि पीडब्ल्यू जो है काफ़ी अच्छा रिवैल्यूएशन एजुकेशनल फील्ड में लेकर आया है, जो कि ऐसे स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा है जो अपनी एजुकेशन के लिए फ़ीस अफोर्ड नहीं कर पाते हैं या फिर दूर कोचिंग के लिए नहीं जा पाते हैं या फिर कई सारी प्रॉब्लम्स होती हैं उनके पास, लेकिन उन सभी का सॉल्यूशन पीडब्ल्यू लेकर आया है। और पीडब्ल्यू में जैसे कि आप सभी जानते हैं कि यूपीएससी वाला भी पीडब्ल्यू का एक कोर्स है जो कि आप सभी के लिए अच्छे से वर्क कर रहा है यूपीएससी के स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि कोचिंग्स काफ़ी ज़्यादा महंगी होती हैं, हम लोग अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। यहाँ तक कि पीडब्ल्यू ने एक मंथली मैगजीन भी मंथन करके निकाली है और वहीं संपूर्ण नोट्स भी आप सभी को प्रोवाइड करा रहा है। और गतिमान एक एंशिएंट इंडिया की क्विक रिवीजन आपकी बुकलेट है, वो भी आपको प्रोवाइड की जा रही है, जो कि आपको 23 के प्रीलिम्स के लिए काफ़ी अच्छे से काम करेगी। शॉर्ट टाइम में आपका सिलेबस कंप्लीट कराएगी एंशिएंट हिस्ट्री की, तो फिर आप सभी समझ ही सकते हैं। बाकी इनके कई सारे बैचेज चल रहे हैं, संकल्प 2.0 इंग्लिश मीडियम, संकल्प 2.0 हिंदी मीडियम और वहीं टाइटन 2.0 इंग्लिश मीडियम, जो कि टोटल इंग्लिश मीडियम में है। तीनों प्रकार के बैच आप सभी के यहाँ पर चल रहे हैं। वहीं अगर बात करें इनके शेड्यूल के बारे में, शेड्यूल कुछ इस प्रकार है कि संकल्प हिंदी और इंग्लिश मीडियम की जो क्लासेज हैं आपकी सेम रहेंगी। वहीं इनकी जो स्टार्टिंग डेट है वो भी सेम है, सिक्स फेब और एंड डेट थर्टी फर्स्ट दिसंबर, जहाँ तक आपका वैलिड है। वहीं अगर टाइटन बैच की बात करें, ये स्टार्ट होगा ट्वेंटी फेब टू थाउजेंड थ्री को एंड इसकी क्लासेज जो है एट टू टेन चलेगी शाम को और सुबह दोनों टाइम। तो ये आप सभी के लिए काफ़ी अच्छा बैच है। तीनों बैच आप सभी के लिए बेस्ट है, आप सभी परचेज कर सकते हैं। बाकी हर एस्पिरेंट्स की डिमांड होती है faculties, comment analysis, rating, class notes, DPPs, weekly test series, test analysis in class by faculties, सब कुछ यहाँ पर अवेलेबल है, यानी कि सब कुछ बेस्ट तरीके से कराया जाता है। अफोर्डेबल प्राइस में आप सभी को मिल रहा है, आप सभी रजिस्टर कर सकते हैं और मेरा कूपन कोड यूज करें, आपको 500 का डिस्काउंट मिल जाएगा एक्स्ट्रा। यूज करें R A N five hundred coupon code और पाएँ 500 का एक्स्ट्रा डिस्काउंट, और लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, जाके चेक करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो अपनी क्लास को कंटिन्यू करते हैं, यानी कि पी एस I R class मेरी चल रही है। पी एस I R में यार बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है मेरा, बोल सकते हैं यार बहुत ज़्यादा टाइम चला जाता है। अब ये क्या है कि यार टाइम चला जाएगा, क्योंकि यार पी एस I R होता है थोड़ा डीप में, या फिर कोई भी आपका ऑप्शनल हो वो डीप में ही आपको पढ़ना होता है और उसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम देना होता है। लेकिन अगर मैं जी एस की बात करूँ, जी एस में मेरा एक ही सब्जेक्ट इसके साथ चल पा रहा है, यानी हिस्ट्री ही चला पा रहा हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं चला पा रहा मैं। कोई दूसरा सब्जेक्ट चलाऊँ मतलब करंट अफेयर, और उसके बाद फिर पी एस I R का जो ऑप्शनल है मेरा वो, और इसके साथ साथ मैं अपनी हिस्ट्री चला चला पा रहा हूँ, समझे ना। तो ये इतना चला पा रहा हूँ मैं ओनली, और इसके बाद फिर कुछ नहीं। तो इसको पहले कंप्लीट करते हैं, देन कुछ खाते हैं और उसके बाद फिर आप सभी से मिलते हैं आगे। तो देखो क्या है कि इसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद फिर कुछ खाना है तो कुरकुरे भाई लेके आ गया था मैं, तो इसको फाड़ लिया भाई एकदम, इसको खाते चलो साथ साथ में थोड़ा सा भाई चखना चल जाता है, पर ये मैं लिक्विड वगैरह नहीं था, ये ये मत समझना, ठीक है, चखना ले लेता हूँ, <laughs> लिक्विड नहीं लेता, ये गलत बात होती है, मैं तो कुछ नहीं छूता। तो भाई ठीक है, इसको कंप्लीट करते हैं और आप सभी समझ सकते हो भाई। तो सबसे साथ साथ में क्या करता हूँ, आप भी ना कुछ खा रहे हो ना, साथ में एक नॉलेजेबल क्लास भी चला लिया करो, जो कि आप सभी के लिए बेस्ट रहेगी, ठीक है। नॉलेजेबल क्लास अगर होगी कोई आपकी तो आप सभी के लिए बेस्ट होने वाली है वो, क्योंकि एक नॉलेजेबल क्लास होना और उसको फिर देखना, साथ में खाते रहना, तो आपके लिए बेस्ट तरीके से बोल सकते हैं यार, कुछ कुछ नॉलेज मिलेगी, साथ में खा भी लोगे, पेट भी भर जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। पर वही है कि पता नहीं चलेगा तुमको कब खा लिए ये तो। लेकिन मैं तो यार पता नहीं कैसे कैसे खाता हूँ, मतलब खाना भी खाऊंगा तो कुछ कुछ देख के खाऊंगा, ऐसे मेरी आदत बनी हुई है। तो मैं क्या है कभी भी टाइम ना जाने नहीं देता किधर भी, खिसकने मत दो टाइम को, यूज करो, फुल यूटिलाइज करो उसका अच्छे से, मिसयूज मत करना, बस मिसयूज करोगे तो फिर प्रॉब्लम हो जाएगी। किसी भी चीज़ का मिसयूज नहीं करना चाहिए। देन फिर अपनी स्टार्ट करते हैं वही इसकी रिवीजन नोट्स की। नोट्स रिवीजन का नहीं करोगे तो फिर आपके लिए यार प्रॉब्लम हो जाएगी। तो नोट्स रिवीजन क्लास के बाद में करना चाहिए, ये कंपलसरी है। अगर नोट्स रिवीजन नहीं करोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी। तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि मैं नोट्स की रिवीजन करता हूं, और आप सभी को बता दूं, आप जब क्लास कंप्लीट कर लो उसके बाद में फिर नोट्स की रिवीजन कर लो तुरंत ही, ठीक है। तुरंत अगर रिवीजन कर लोगे तो जो भी आपके माइंड में था वो दोबारा से रिकॉल हो जाएगा, और रिकॉल होने के बाद में फिर उसको तुम दोबारा नहीं बोलोगे इतनी जल्दी, और फिर उसके बाद वीकेंड पर दोबारा से फिर रिवीजन कर लेना पूरे नोट्स की, फिर मज़ा आने वाला है आपकी study में एकदम बेस्ट तरीके से, समझ सकते हो ना। तो बेस्ट ही बेस्ट आएगा। तो आप सभी भाई एकदम रिवीजन किया करो, ठीक है, टाइम से टाइम रिवीजन करो और बेस्ट रहेगा, ठीक है। तो इसको मैं भी रिवीजन कर लेता हूँ और टाइम लगाऊँ काफ़ी ज़्यादा, रिवीजन करते हैं, उसके बाद फिर आप सभी से मिलते हैं।
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me move.
कर ही लिया और इसके बाद फिर चलते हैं बाहर। तो बाहर कुछ इस प्रकार का नज़ारा है, देख सकते हैं। बाहर चलते पहले तो, तो पहले छाता उठा लेते हैं कि बारिश हो रही है बाहर, मुझे पता चला है कि सूत्रों के मुताबिक कि बारिश हो रही है। और चलते हैं सबसे पहले तो देख सकते हैं आप लोग, भाई आ चुका हूँ बाहर और छाता करते हैं तैयार। उसके बाद बाहर देखो भाई बारिश हो रही है एकदम बेस्ट वाली, देख लो देख लो भाई क्या नज़ारा है, क्या नज़ारा है, एकदम मज़े वाली बारिश है। और बाकी ठंड भी बढ़ चुकी है थोड़ी थोड़ी। मैं जा रहा हूँ थोड़ा सा भाई, मुझे लग रही भूख, और घर से नहीं लाया मैं खाना, और जब घर से खाना नहीं लाया तो क्या खाऊंगा फिर मैं, कुछ तो खाऊंगा ही। तो घर से जब खाना नहीं लाया तो देख रहा था कुछ खाने के लिए मिल जाए, भाई इधर मोमोज वाला मिल गया और इसके पास भी कोई नहीं था खाने वाला, तो मैंने चलो मैं ही खा लेता हूँ यार, कोई नहीं है तो उसका फ़ायदा मैं ही कर लूँ। तो भाई उसने फिर रख दिए मोमोज, मैंने कहा भाई दे दे तू, अब खा ही लेने दे, कोई दिक्कत नहीं है, चल बीमारी तो यार हो जाती है लेकिन कभी कभी खा लेना चाहिए। तो फिर मैं क्या है कि यार मंजीत ने खाना ही नहीं बनाया था यार, तो दिक्कत होगी फिर, और मंजीत ने खाना नहीं बनाएगा तो क्या होगा, फिर मैं खाना ही पड़ेगा बाहर जाके। और शाम हो चुकी थी तो फिर मैंने सूप पी लिया। सूप तो वही सुबह सुबह मतलब शाम के टाइम पीना चाहिए, साथ साथ में सूप भी पी के चल रहा था मैं। और फिर चलते हैं अपनी लाइब्रेरी के अंदर, भाई खा तो लिया है, अब फिर से study अपनी कंटिन्यू करेंगे क्योंकि भाई करना बहुत ज़रूरी है। हिस्ट्री क्लास मेरी सुबह से बची हुई थी, वो कंप्लीट नहीं कर पाई, पी एस I R के चक्कर में, लेकिन अब जो है P S I R की क्लास कंप्लीट करने के बाद, सब कुछ कंप्लीट करने के बाद देन अपनी हिस्ट्री क्लास स्टार्ट कर दी, जो कि पी डब्ल्यू से है, एकदम बेस्ट है। चलिए इसके साथ साथ मैं नोट्स भी बनाता हूँ, जैसे कि आप सभी को उधर दिखाई दे रहा होगा, रखे हुए नोट्स एकदम मतलब ए फोर साइज में मैं नोट्स तैयार करता हूँ अपने, और इसमें भी साथ साथ में, ठीक है, क्लास के साथ साथ में ए फोर साइज में नोट्स तैयार करता हूँ। ये बेस्ट रहते हैं मेरे लिए और आप सभी के लिए बेस्ट रहेंगे। अगर आप लोग भी यूज करोगे इसको तो आप लोग यूज करना, ठीक है, बेस्ट रहेंगे। और आज की जो मेरी study रहने वाली है वो नाइट तक रहने वाली है, यानी कि दस बजे तक, और इसके बाद फिर मैं जाऊँगा बाद में अपने घर। तो आप सभी समझ ही सकते हो, मतलब इसको कंप्लीट करते हैं, देन आप सभी से मिलते हैं।
You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me. You, you, you can make me move. Can make me so alive. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because.
तब से मैं अपने नोट्स कर रहा था, रिवीजन कर रहा था अच्छे से नोट्स की, ठीक है। उसके बाद फिर मुझे सूत्रों के मुताबिक पता चला कि जो आपका ऑप्शनल है या फिर कोई भी सब्जेक्ट है उसके पी वाई क्यू बहुत ज़्यादा मैटर करते हैं। तो मैंने सोचा चलो ठीक है पी वाई क्यू भी थोड़ा रिवीजन कर लेते हैं, मतलब पूछ सकते हैं कि उनको समझ लेते हैं। तो पी वाई क्यू समझना बहुत ज़रूरी है, अगर उसको नहीं समझोगे तो फिर बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाएगी। पी वाई क्यू अगर नहीं पता तुमको तो उसको करना बहुत ज़रूरी है। तो फिर इसको कंप्लीट करता हूँ मैं, और उसके बाद फिर अपनी study को कंटिन्यू एंड करेंगे, क्योंकि टाइम जो काफ़ी ज़्यादा हो चुका है, यानी कि नाइट हो चुकी है, सुबह से आते आते मुझे नाइट हो जाती है। और इसके बाद फिर मुझे प्रीलिम्स के भी पी वाई क्यू पढ़ने थे, तो प्रीलिम्स के पी वाई क्यू कर लेते हैं, ये भी बहुत ज़रूरी है। तो जैसा कि ये बुक है, इससे पी वाई क्यू में प्रीलिम्स के करता हूँ। इसके बाद फिर मुझे निकलना है अपनी लाइब्रेरी से बाहर और जाना है घर, तो इसको पहले कंप्लीट कर लो, उसके बाद फिर जाएंगे घर, ठीक है। क्योंकि यार अब तो घर की पड़ रही है कि जल्दी कैसे पहुँचे, क्योंकि यार नाइट हो चुकी है और समझ सकते हो आप लोग। तो भाई आ चुका हूँ, देखो इसको कंप्लीट करते हैं, उसके बाद देखो आप सभी नाइट हो चुकी है और चलते हैं अपने घर की ओर। तो गाइज नाइट ज़्यादा हो चुकी है और दस बज चुके हैं, अपने जा रहा हूँ घर। तो मैं घर जा रहा हूँ, आप लोग वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और शेयर करना। जो भी आपका डाउट हो कमेंट में पूछ लेना। और अगली वीडियो में आप सभी को बहुत जल्दी मिलूंगा, और आप सभी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।